मालदीव में भी भारत का दबदबा भारत समर्थक अजीम बने माले के मेर चीन से लौट कर धमकी देना पड़ा भारी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ टिपड़ी करने के बाद से मालदीव और भारत के रिष्टों में तल्कियां बढ़ती जा रही है साबित हो रहा है जिसे भर पाना अभी तो फिलाल मुम्किन नहीं है पहले प्रेटन के शेत्र में उसे गहरा धक्का लगा और अब घरेलू मोर्चे पर मालदीव के राश्पती को करारा जटका लगा है दरसत देश की राजधानी माले के मेर का चुनाव राश्पती मोहमत मुईजू की पार्टी पीपोल्स नैशनल कॉंग्रेस बुरी तरह हार गई है और उन्हें हनाने वाले कोई और नहीं बलकि भारत समर्थक कैंडिडेट है माल्दीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी के एडम अजीम अब माले के नए मेर होंगे ये पत अभी तक मुईजू के पास था लेकिन मुईजू ने पिछले सार राश्पती चुनाव लड़ने के लिए इस पत से इस्तीफा दे दिया था वोटो की बात की जाए तो मुईजू पीपुल्स नेशनल कॉंग्रेस के एशत अजीमा शकूर को 3,301 वोट मिले जब अजीम को कुल 5,303 वोटो के साथ चुनाव जीत गए बता दे कि MDP का नेतिर्थ भारत समर्थक पूर्व राश्पती मुहमद सालिख कर रहे हैं जो राश्पती चुनाव में चीन समर्थक नेता मुईजू से हार गए थे मालदीव के राश्पती मुहमद मुईजू हाल ही में चीन के 5 दिन के दौरे पर गए थे जहां से वो शनिवार को ही राजधानी लोटे लोटते ही उन्होंने बिना नाम लिए भारत को धमकाते वे बड़ा बयान दे डाला कहा हमारा देश उनसे छोटा हो सकता है लेकिन इससे किसी को हमें धमकाने का लाइसेंस नहीं मिल जाता फिलहाल इस धमकी का जवाब उन्हें अच्छी तरह से उनके ही घर में मिल चुका है बता दे कि भारत और मालदीव को लेकर ये विवाद उस वक्त शुरू हुआ था जब पीम लक्ष द्वीब की यात्रा करके लोटे थे इस दोरान उन्होंने लक्ष द्वीब की जो खुबसूरत तस्वीरे शेयर कर भारत वासियों से अपील की थी उसके बाद मालदीव के तीन मंत्रियों ने पीम मोदी और भारत के खिलाफ अपमान जनक बाते कही थी जिस पर दोरों ही देशों में इतना बवाल हुआ था कि इन तीनों मंत्रियों को सस्पेंट करना पड़ा इस पूरे विबात के बाद मालदीव को एक के बाद एक छटके लग रहे हैं